गाइस मुझे कुछ टैम से रिक्वेस्ट मिल रहे थी किसर कोई एसी क्रिम बेत है जो कि हमारे सिंगों ग्लोइंग करें तथा हमारे सिंगों स्मूध बना है क्यों काफिसार लोगे के स्किन फेर तो होती है लेकिन उनके स्किन पर किसी पेतर अगा बिल्कुल भी ग्लो नहीं की साइड में सस्क्राइब लिकाओ दिक रहाँगों उस पर क्लिक कर देना है ताकि आप हमसे जुड़ जाओ और सस्क्राइब करने के बाद साइड में जो गंटी आती है उसको भी आद रखके दबात देना है ताकि में कोई भी नहीं डालो उसका आपको तुरम पता लग ज साथ में कोकोंबर उसमें ले गया जितनी भी इंग्रिडेंस उसमें लेकि जो एक प्रागर के नाचुरल इंग्रिडेंस है तो आपको प्राइस की तो आपको पचास ग्राम का गुश्प्राइब को टू हंड्रेड डबल नाइन रुपी का सपास इसली मिल जाएगा जो की आपको सबसे पहले अपने स्कीन पर आपलाइ करना चोड़ देना है तो गईस अब बात करके बेनिफिट की अगर आपके सिंगों नरिष्ट करते हैं तता आपके स्मूथ आंड ग्लोइंग बनाती है अगर आप इसको यूज़ करना चाहिए बिलकुल उसमें ले सकते हो मुझे बोलते की सार हमारा सकीन और वे लेकिन हमारे बिलकुल भी नहीं है मतलब आपके बलड होने लगता है यहां लगता है जब आपके स्किन में ब्लड कापी अच्छी सप्लाइब होने लगता है जब आपको हर यूड़े बोलता हूँ अगर आप ज्यादा चाहिए वर्काउट करते हैं आपको उससे आपके पाइधा देखने को मिलता है साथ में आपके बॉड़ी तो फी ट्रेटी लेगें के सापके स्किन बर भी कापे अच्छा आने लगता है अगर आप वर्काउट डेल्यूट में ले तो तो आपको कोई भी किनी विश्कने की जरूद ने आपके सिंवर आपके सिंवर आजी आने लगता कैसे लंबी नहीं है जैसे आप डेली वर्काउट करते हो तो आप खुद देखना आपके सिंवर कापे अच्छा लो आने लगेगा तो बस आज की सुड़ों में इतना ही और कैसे आपको इसक्रीम को खरिदना होगा तो लिंक आपको नीचे डिस्टेशन बक्स में मिल जाएगी वासे आ लेकिन अगर आप इस क्रीम के साथ कोई वर्काउट करते हो मतलब कोई भी नौर्मल सी फिजिकल अक्टिविटी करते हो तो आपको उसके साथ आपको कापे अच्छा रिजल देखने को मिल सकता है यार कॉस्मेटिक प्रोड़ों आपको लंबे समय तक रिजल नहीं दे पात करते हैं